एवरीवन आज हम बनाएँगे इजी एंड crispy झटपट बनने वाला स्नैक जो बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आता है। इसे आप शाम की चाय के साथ भी बना सकते हैं। और ये सिर्फ़ दो चीज़ों से बनने वाला स्नैक है तो आइए शुरू करते हैं।
और ये
सबसे पहले हमें चाहिए बेसन। मैंने यहाँ चार बड़े सर्विंग स्पून बेसन लिया है और डेढ़ स्पून के टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ नमक ले लिया है। ये देखिए, आप अपने स्वाद अनुसार भी नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून के करीब नमक लिया है। ये वन फोर टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर मैंने यहाँ पे इसमें डाला है। इसके बाद बारीक कटा हुआ धनिया मैंने इसमें ऐड किया है। बारीक काट लें धनिया को और इसको ऐड करें इसमें। और दो छोटी हरी मिर्च मैंने इसमें बारीक काट ली हैं, वो भी हमने इसमें ऐड करा है। अब हम इसमें हाफ़ वन फोर्थ टी स्पून के करीब ज़ीरा ऐड करेंगे, ज़ीरा सीड्स। एंड अब इसमें हम ऐड करेंगे पिसा हुआ गरम मसाला, वन फोर्थ टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे हम। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसका अच्छी तरह हम घोल तैयार करेंगे। पानी डालते जाएँगे और स्मूथ इसका एक मिक्सचर तैयार करते जाएँगे।
ये देखिए।
ये देखिए, इस तरह इसको चलाते रहना है। इसमें कोई भी लम्स वगैरह लम्स वगैरह इसमें नहीं रहे कोई भी।
ज़ोर से।
इसको स्मूथ पेस्ट तैयार करें। ज़्यादा रनिंग कंसिस्टेंसी में ना हो ये, एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी में हो। जैसे आप नॉर्मल पकौड़ियों के लिए आप घर में बनाते हैं उसी तरह से, क्योंकि इसके बाद हम इसमें आलू डिप करेंगे तो वो आलू इसमें अच्छी तरह कोटिंग होगा और बेसन उस पर चिपकना चाहिए। ये नहीं कि रनिंग ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देते हैं आपको। इस तरह से रहना चाहिए ये। इसमें पुदीना वगैरह भी आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। ये मैंने आलू उबाल कर मैश कर लिए हैं। ये देखिए, पाँच से छः आलू मैंने यहाँ उबाले हैं और उनको मैश कर लिया है। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पिसा हुआ गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून के करीब। थोड़ा सा अमचूर पाउडर मैंने इसमें ऐड कर लिया हाफ़ टी स्पून के करीब। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट अच्छा आ जाएगा। लाल मिर्च, पिसी हुई लाल मिर्च, और ये मैंने ऐड किया है नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे ताकि सारे मिक्सचर में हमारा मसाला अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये देखिए, इसको अच्छी तरह से चम्मच से आप इसको मिक्स करिए आलू को।
इसके बाद हम इसके छोटे छोटे गोले टाइप के बना लेंगे, हाथ से ही, हाथ से ही गोले हम इसके बना लेंगे ऐसे।
बॉल्स।
इनको हम पहले तैयार करके रख लेंगे, जितने भी गोलों की रिक्वायरमेंट है आपकी। हम एक तरफ इनको सब रेडी करते जाएँगे, क्योंकि उसके बाद सिर्फ हमारे पास इसको फ्राई करने का काम रह जाएगा। तो हम एक साथ सारे गोले इस तरह से आप बना लीजिए।
ये देखिए
ये देखिए, इस तरह से बनाने हैं। और मैंने यहाँ पे इस तरह से ये सारे तैयार करके रख लिए हैं। अब इन हम, अब हम, मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल ले लिया है और फुल फ्लेम पे इसको हम फ्राई करेंगे।
कितना हीट,
इसको ऐसे डिप करें बेसन में, आलू के गोलों को ऐसे डिप करना है और एक्स्ट्रा हटाते हुए बेसन इसको हम डीप फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पे। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहें तो आप किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। ऐसे इसको कोट करके और ऐसे इसको डीप फ्राई हम लोग करेंगे। अच्छी तरह से पूरा डिप होना चाहिए, बेसन चारों तरफ लगना चाहिए बॉल्स के। एक्स्ट्रा इसको हटाते जाएं और ऐसे हम इसको फ्राई करेंगे अच्छी तरह से। कम गोलों को फ्राई करें ताकि अच्छे से फ्राई हो, ज़्यादा गोलों को फ्राई ना करें आप, क्योंकि उससे टूट सकते हैं गोले। ऐसे इसको हाई फ्लेम पे
कितने मिनट के
कम से कम पाँच मिनट के लिए हम इसको फ्राई करेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक।
जब तक गोल्डन
ऊपर जब आपको लगे गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है तब तक आप इसको फ्राई करें। थोड़ा तेल ऊपर भी लगाएं, अगर आपको लग रहा है कि सूखा है ऊपर तो थोड़ा चम्मच से तेल ऊपर आप इसके डालें गोलों के, और इनको अच्छे से चलाते रहें ताकि किसी साइड से जले ना, क्योंकि हम हाई फ्लेम पे कर रहे हैं तो हो सकता है जल जाए। तो आप चम्मच से इसको चलाते रहें ताकि अच्छे से ये चारों तरफ से ब्राउन, गोल्डन ब्राउन कलर में आ जाए। चलाते रहें इसको ऐसे। ये देखिए अच्छे से हम इसको चलाएंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये कलर जो हमारे, हमें चाहिए था जो कलर, वो कलर ये आ गया है। अब मैं इनको तेल एक्स्ट्रा निचोड़ते हुए हम इसको चम्मच के हेल्प से अपना निकाल लेंगे। और जिस, ये देखिए, ये मैं इसको हरी धनिया पुदीने की चटनी के साथ सर्व करूँगी।
जो मैंने जिसका Video मैंने डाला है चटनी का।
अंदर से ये देखिए अंदर से, ओके।